हाय, मेरा नाम प्रियंका है और मेरी उम्र चौबीस है। मैं बेंगलोर के एक IT company में काम करती हूँ। वैसे तो मैं पंजाब से हूँ, जहाँ पर मेरे माता पिता और एक छोटा भाई रहता है। मेरे छाती के आम की साइज़ चौंतीस है, जो कि मेरे उम्र के हिसाब से कुछ ज़्यादा ही बड़ी है। मेरी माँ के आम भी बहुत बड़े बड़े हैं। मेरे पेंटी की साइज़ पंद्रह है। इस हिसाब से आप पता लगा सकते हैं कि मेरे पीछे के तरबूज कितने बड़े होंगे। मैं कभी कभी मोबाइल पर संभोग की वीडियोस देखकर टाइम पास कर लेती हूँ। यह बात तब की है जब मैंने पंद्रह दिन की छुट्टी ली थी और मैं पंजाब चली गई थी। मुझे घर आकर पाँच दिन हो गए थे, लेकिन अब मैं बोर होने लगी थी, क्योंकि मम्मी पापा पूरे दिन अपने जॉब पर जाते थे और मेरा छोटा भाई कॉलेज जाता था, इसलिए पूरा दिन मुझे अकेले ही घर पर रहना पड़ता था। एक दिन मैंने अपनी पेंटी धोकर सूखने के लिए बालकनी पर डाल दी थी और मैं टीवी पर संभोग की वीडियोस देख रही थी। वीडियोस देखते देखते मैंने टीवी का रिमोट अपनी हुत में घिसना चालू कर दिया था, लेकिन तभी अचानक कोई दरवाजे की बेल बजाता है। मैं जल्दी से टीवी बंद करके दरवाज़ा खोलने गई। दरवाजे पर पड़ोस के ही रमेश अंकल खड़े थे। रमेश अंकल चालीस साल के और अच्छे खासे बॉडी वाले थे। वह हमारे ही बिल्डिंग में नीचे वाले फ्लैट में रहते थे। वह दरवाजे पर ही खड़े थे और मेरी छाती की तरफ घूर रहे थे। मैंने उनको अंदर बुलाया। वह अंदर आए और उन्होंने अपने पॉकेट में हाथ डाला और वहाँ से एक पीले कलर की पैंटी निकाली। मुझे थोड़ी सी शर्म आ गई। रमेश अंकल ने मुझसे कहा कि वह गार्डन में थे और उन्हें यह पैंटी वहाँ पर मिल गई। वह पैंटी नीचे गिरने के बाद ख़राब हो गई थी, इसलिए उन्होंने उसे अच्छे से धोकर मेरे पास लाया था। लेकिन मेरे उस पैंटी के बीच में एक छेद बना हुआ था। मैं समझ गई थी कि वहाँ पर किस वजह से छेद बन गया था। फिर अंकल मुझसे कहते हैं कि पैंटी की साइज़ देखकर लगता है कि तुम अब जवान हो गई हो। मुझे पता चल गया था कि अंकल का तोता अब खड़ा हो गया है। मुझे लग रहा था कि यही चांस है एक अनुभवी तोते के साथ मज़ा लेने का। लेकिन मेरा तो मूड बन गया था और मेरी हुत भी गीली हो गई थी। मैंने पैंटी नहीं पहनी थी, इसलिए मेरी पैंट भी गीली हो गई थी। इसलिए मैंने जाकर मेरे माँ की पैंटी पहन ली। मैं जब बाहर आई, उन्होंने दरवाजे को अंदर से लॉक भी कर लिया था। मेरा तो मूड बन गया था और मुझसे अब कंट्रोल भी नहीं हो रहा था। अंकल का तोता भी एकदम बड़ा हो गया था, इसलिए मैं दौड़कर उनके पास गई। वह मुझसे बोलने लगे कि तुम अंदर से बहुत गर्म हो और थोड़ी देर में वह अपना तोता मेरे शरीर में आगे पीछे करने लगे। मुझे यह सब बहुत ही अच्छा लग रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे मैं हवा में उड़ रही हूँ।
उस दिन के बाद से जब भी मैं अकेली होती हूँ तो अंकल हमेशा मेरे साथ यह सब करने लगे और मुझे भी बहुत मज़ा आने लगा। अगर आपको ऐसी कहानियाँ सुननी है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you.